अगर दिल्ली से मेरठ जाना हो तो कम से कम ढाई से तीन घंटे का सफर होता है और वह सफर कितना मुश्किल भरा होता है, वह चाहे आपको बस का सहारा लेना होगा या किसी लोकल ट्रेन का, और आपके तीन घंटे बर्बाद होने ही हैं। लेकिन अब नहीं होंगे, क्योंकि यह बयासी किलोमीटर का लंबा सफर सिर्फ एक घंटे में तय हो जाएगा। और वह कैसे तय होगा? जी हां, हम बात कर रहे हैं बयासी किलोमीटर लंबे दिल्ली से गाजियाबाद होते हुए मेरठ तक जाने वाली मेट्रो ट्रेन के बारे में। नमस्कार, मैं हूं मनीष पांडे और आप देख रहे हैं saral bharat news. यह जानकारी आपके लिए तैयार की हमारे टीम के head script writer Shivam Chauhan ने। RRTS regional rapid transit system project, यह देश का पहला semi high speed rail corridor है। इसके तहत 24 स्टेशन और दो डिपो हैं। देश के पहले RRTS regional rapid transit system semi high speed train को लेकर तैयारियां जोरों से चल रही हैं। जी हां, और यह दिल्ली से मेरठ तक का सफर तय करेगी। इस ट्रेन की आधारशिला 8 मार्च 2019 को पीएम मोदी ने रखी थी। इस पूरे प्रोजेक्ट पर तीस हजार दो सौ चौहत्तर करोड़ रुपए खर्च आने की उम्मीद है। यूपी सरकार इसके लिए 6048 करोड़, दिल्ली सरकार 1180 करोड़ और केंद्र सरकार 5872 करोड़ रुपए देगी। आइए जानते हैं कि आखिर क्या है और कैसी होने वाली है भारत की पहली रीजनल ट्रेन। दिल्ली से मेरठ तक चलने वाली मेट्रो रेल देश की पहली रीजनल ट्रेन होगी। यह अपनी तरह का पहला ऐसा प्रोजेक्ट है। इस पर हाई स्पीड रैपिड रेल के साथ ही मेरठ के कुछ हिस्सों में मेट्रो ट्रेनें भी चलेंगी। इस प्रोजेक्ट को टू इन वन प्रोजेक्ट की तरह, तरह डिजाइन किया गया है, जिसके तहत एक ही ट्रैक पर दो तरह की ट्रेनें चलाई जाएंगी। इस प्रोजेक्ट का कुछ हिस्सा 2023 तक पूरा किया जाना है, जबकि दिल्ली और मेरठ के बीच कॉरिडोर 2025 तक चालू करने का टारगेट रखा गया है। देश की पहली रीजनल रैपिड रेल में एक और भी नई बात होगी। यह देश की पहली ऐसी ट्रेन जिसके दरवाजे प्लेटफॉर्म पर दोनों तरफ खुलेंगे। एक तरफ के दरवाजे में यात्री रेल में प्रवेश करेंगे और दूसरे तरफ के दरवाजे से यात्री उतरेंगे। रैपिड रेल के लिए दोनों तरफ प्लेटफॉर्म होंगे। यह दो प्लेटफॉर्मों के बीच में रुकेगी। मेरठ में रैपिड रेल का काम तेजी के साथ इस समय हो रहा है। मेरठ शहर में मेट्रो स्टेशनों को भूमिगत बनाने का काम भी बहुत तेजी से चल रहा है। ट्रेन 6.5 मीटर व्यास के टनल से होकर गुजरेगी। इसके लिए दो टनल बनाई जा रही है। दिल्ली मेरठ रोड पर रामलीला ग्राउंड से थोड़ा आगे चलने पर आराध्या हाइट्स कॉम्प्लेक्स है। ठीक इसके सामने दोनों तरफ टनल के लिए प्रवेश व निकास द्वार रहेगा।
इसी तरह का एक प्रवेश व निकास द्वार टैंक चौराहे पर रहेगा। आइए जानते हैं कि इस ट्रेन का रूट क्या होगा और दिल्ली से मेरठ या फिर मेरठ से दिल्ली जाने वाले यात्री कहां-कहां रुक सकते हैं, कौन-कौन से स्टेशन होंगे। बयासी किलोमीटर वाले इस रूट का अड़सठ किलोमीटर हिस्सा एलिवेटेड और चौदह किलोमीटर का हिस्सा अंडरग्राउंड होगा। इस रूट का अस्सी प्रतिशत हिस्सा यूपी में पड़ेगा। इस प्रोजेक्ट को वायु प्रदूषण, कार्बन फुटप्रिंट, भीड़ और दुर्घटनाओं में कमी आएगी। इसके साथ ही लंबे सफर में समय की बचत से नए आर्थिक अवसर भी पैदा होंगे। कौन-कौन से स्टेशन होंगे दिल्ली और मेरठ मेट्रो के बीच में? दिल्ली से गाजियाबाद होते हुए मेरठ तक रैपिड रेल कॉरिडोर पर कुल चौबीस स्टेशन होंगे। इसमें Sarai Kale Khan, new Ashoknagar, Anand Vihar, Sahibabad, Ghaziabad, Guldhar, Duhai, Muradnagar, Muradnagar depot, Modinagar south, Modinagar north, Pratappur, Rithani, Shatabdi Nagar, Brahmpuri, Meerut central, Begumpul, MES colony, Daurali metro, Meerut north और मोदीपुरम स्टेशन शामिल है। योजना के अनुसार मेरठ शहर में मेट्रो में भी इसी पटरी पर चलेगी। मेरठ में मेट्रो तीन डिब्बों वाली होगी, जिसे लाइट मेट्रो के नाम से पहचाना जाएगा। हम ट्रेन का टिकट कैसे प्राप्त करेंगे, ये मुख्य बात है। इस कॉरिडोर पर यात्रा के लिए एनसीआरटीसी का स्मार्ट कार्ड और अन्य किसी सरकारी या गैर सरकारी अथॉरिटी की तरफ से जारी ट्रेवल कार्ड का को भी हम यूज कर सकते हैं। एनसीआरटीसी के द्वारा यात्रियों को टोकन सुविधा भी उपलब्ध कराई जा सकती है, जिसमें यात्रा के बाद उन्हें <clears throat> जिसमें यात्रा के बाद उन्हें टोकन वापस जमा करना पड़ेगा। इसके अलावा डिजिटल और पेपर क्यूआर कोड वाले टिकट भी जारी किए जाएंगे। साथ ही यात्री एनआरसीटीसी के मोबाइल ऐप से डिजिटल क्यूआर टिकट और कार्ड आदि भी रिचार्ज कर सकेंगे, जिसका भुगतान आप पेटीएम, फोन पे जैसे डिजिटल भुगतान पेमेंट मोड से कर सकते हैं। ट्रेन की स्पीड क्या होगी? जो दिल्ली से मेरठ तक ट्रेन जाएगी उसकी स्पीड क्या होगी, ये सबसे मुख्य बात है, जो कि एक घंटे में सफर अस्सी किलोमीटर का तय कर रही है। Rapid transit system corridor Delhi के सराय काले खां से लेकर मेरठ के बेगमपुरा तक बनेगा। इस ट्रैक पर ट्रेन एक सौ पचास से एक सौ अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चलेगी, जो कि मेट्रो रेल से तीन गुना ज्यादा है। ऐसे में दिल्ली से मेरठ की दूरी महज साठ मिनट में पूरी हो सकेगी। अभी फिलहाल लोगों को दिल्ली से मेरठ पहुंचने में ढाई से तीन घंटे का समय आराम से लग जाता है। इस रीजनल ट्रेन के क्या-क्या मुख्य विशेषताएं होंगी उस पर बात कर लेते हैं। rrts corridor का काम पूरा होने के बाद दिल्ली से मेरठ तक का सफर महज साठ से सत्तर मिनट में पूरा हो सकेगा। वर्तमान में यह समय ढाई घंटे का है। इस सेमी हाई स्पीड ट्रेन में एक बार में करीब अठारह सौ लोग सवार हो सकते हैं। वायु प्रदूषण, कार्बन फुटप्रिंट, भीड़ और दुर्घटनाओं में इस ट्रेन के चलते कमी आएगी। एक ट्रेन में छह कोच होंगे। यात्रियों की संख्या तथा सामान बढ़ने पर ट्रेन के कोच की संख्या बढ़ाकर नौ तक की जा सकती है।
एक ट्रेन में 400 से 450 लोगों तक के बैठने की सुविधा उपलब्ध होगी। इस ट्रेन में हर एक घंटे में एक तरफ से साठ हजार से अस्सी हजार लोग एक दिन में सफर कर सकते हैं, क्योंकि इस कॉरिडोर पर हर पाँच से दस मिनट के भीतर एक ट्रेन सर्विस उपलब्ध होगी। एक अनुमान के मुताबिक परियोजना के पूरा होने से रोज आठ से नौ लाख लोगों को इस कॉरिडोर और इस मेट्रो ट्रेन से फायदा होने वाला है। तो मिलेंगे फिर आपसे एक ऐसे ही नए विषय और जानकारी भरे विषय को लेकर। तब तक दीजिए मुझे मनीष पांडे को इजाजत। हमारे सरल भारत मैगजीन को पढ़ने के लिए आप हमारे सरल भारत फेसबुक पेज को लाइक करें और उस पर जाकर आप फ्री में सरल भारत मैगजीन का डिजिटल पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। बिल्कुल फ्री में आप पढ़ सकते हैं, जो कि सिर्फ यूपीएससी और सारी एक दिवसीय परीक्षाओं के छात्रों के लिए तैयार किया गया है। तब तक दीजिए मुझे मनीष पांडे को इजाजत। मिलेंगे फिर एक नए विषय को लेकर। नमस्कार।